hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है संजीव मजोत्रा और आज हम जो टॉपिक देखे हैं वो भी REDOX REACTION का ही है और 12th की ELECTROCHEMISTRY से है। तो ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी हमने काफ़ी अपने टॉपिक्स कवर किए हैं जिसमें हमने इलेक्ट्रोकेमिकल सेल पढ़ा था। तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल से थोड़ा सा ऑपोजिट कह सकते हैं हम, वो क्या होती है, that is the ELECTROLYSIS. आज हम क्या पढ़ेंगे, ELECTROLYSIS. ELECTROLYSIS क्या होती है, इसमें हम क्या करते हैं, उसमें क्या था, उसमें क्या था इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में क्या होता था कि जिसमें हम क्या करते थे, जो केमिकल एनर्जी होती थी उसको हम किसमें कन्वर्ट करते थे, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। इसमें क्या होता है, जो हमारी इलेक्ट्रिकल एनर्जी है, उलट इलेक्ट्रिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट कन्वर्ट हो रही है, केमिकल एनर्जी में। ठीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे कि मोल्टन मोल्टन सोल्यूशन जो इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं, अगर उसमें से हम करंट पास करेंगे, इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे किसमें, जो इलेक्ट्रोलाइटिक हमारा सोल्यूशन होगा, इलेक्ट्रोलाइट्स का सोल्यूशन होगा, इलेक्ट्रोलाइट्स क्या होते हैं वो भी बताऊंगा। तो अगर उसमें से हम करंट पास करते हैं तो क्या होगा, वो डिसोशिएट हो जाते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस में। मतलब पॉजिटिव मतलब कैटायंस, नेगेटिव मतलब एनायंस, इसमें वो कन्वर्ट हो जाएंगे, टूट जाएंगे। ठीक है, तो ये आज हम बात करेंगे ELECTROLYSIS की। चलिए देखते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ELECTROLYSIS की डेफिनेशन क्या कहती है कि the process of decomposition of an electrolyte by by the passage of electric current through its aqueous solution or molten state. अगर कोई हम इलेक्ट्रोलाइट लेते हैं, पहले तो पता होना चाहिए इलेक्ट्रोलाइट क्या होते हैं। इलेक्ट्रोलाइट वो होते हैं, वो सब्सटेंसेस जो जो क्या करें, आयंस में टूट जाए। आयंस क्या होते हैं, आयंस मतलब कैटायन और एनायंस में टूट जाए। कैटायंस मतलब पॉजिटिव चार्ज वाले और एनायन मतलब नेगेटिव चार्ज। जब हम इसमें क्या है, ELECTROLYSIS में क्या है, जब हम इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन, जैसे इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन क्या हमारा सोडियम क्लोराइड, ठीक है, NaCl, NaCl जैसे होता है। NaCl जब टूटता है तो सॉलिड नहीं, जब वो पानी में डालेंगे या मोल्टन स्टेट में होगा, पिघलेगा थोड़ा सा, तो क्या होगा, Na plus और Cl negative में टूटेगा। Na plus मतलब कैटायन और एनायन, ये क्या बन गए, कैटायन मतलब ये दोनों आयंस है। आयंस भी कौन से, ये कैटायन, कैटायन क्यों, क्योंकि इस पे पॉजिटिव चार्ज है, एनायन मतलब इस पे नेगेटिव चार्ज है। जब भी हम इसमें से इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे, ELECTROLYSIS क्या कहती है, जब भी हम इसके एक्वस सॉल्यूशन मतलब पानी में, पानी में सोडियम क्लोराइड लिया और उसमें पानी डाल दिया, पानी डालने के बाद क्या होगा, जब वाटर डालेंगे उसमें तो हम क्या करेंगे, उसमें से करंट पास करवाएंगे, ठीक है। जब करंट पास कर होगा तो ये आयन जो होगा, जो घुला हुआ आयन NaCl है, जो हमारा, जो हमारे वाटर में NaCl हमने घोला, नमक घोला, जब उसमें से हम करंट पास करेंगे तो वो क्या होगा, NaCl जो है वो किस में टूट जाएगा, आयंस में, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन में टूटेगा। पॉजिटिव को बोलते हैं हम, पॉजिटिव को क्या बोलेंगे, केटायन, नेगेटिव को क्या बोलेंगे, एनायन, ठीक है। तो अब देखिए होगा कैसे, जैसे हमारे पास ये क्या हमारा, हमने क्या करना है कि इधर हमने क्या लिया, यहां से मैं ऊपर से मिटा देता हूं, इधर मैं ले लिया मैंने एन-, एनोड, इधर ले लिया एनोड, दो इलेक्ट्रोड्स लिए, एनोड और कैथोड, और इसमें क्या डाल दिया, इसमें क्या डाल दिया, जो मैंने कहा एक्वस सॉल्यूशन, किसका, NaCl डाल दो, NaCl जो एक्वस सॉल्यूशन लिया इसका इलेक्ट्रोलाइट जो है, इसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रोलाइटिक टैंक, जिसमें ELECTROLYSIS होगी, ठीक है। अब ये जो हमारा जो एनोड है, इसे हम क्या करेंगे, अटैच कर देंगे, ये पॉजिटिव और एनोड को हम पॉजिटिव टर्मिनल से जोड़ देंगे बैटरी के, और कैथोड को हम नेगेटिव टर्मिनल के साथ जोड़ेंगे, ठीक है। अब इसमें क्या पड़े हुए हैं, जैसे हमने करंट स्टार्ट किया, ठीक है, जैसे हमने क्या किया, करंट स्टार्ट किया, तो क्या हुआ, किसमें टूट गए, पॉजिटिव और नेगेटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस किसमें टूट गए, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन में टूट गया। कौन, जो NaCl इसमें पड़ा हुआ है। अब जो पॉजिटिव होगा, पॉजिटिव होगा, ये कैथोड है ना हमारा, पॉजिटिव किसकी तरफ जाएगा, इसकी तरफ, कैथोड की तरफ मूव करेगा, नेगेटिव की तरफ जा रहा है, पॉजिटिव किधर जाएगा, कैथोड की तरफ। पॉजिटिव मूव, मूव, पॉजिटिव जो आयंस होंगे मूव टुवर्ड्स किसकी तरफ जाएंगे, कैथोड, और जो नेगेटिव है वो किसकी तरफ जा रहे हैं, नेगेटिव इसकी तरफ जाएंगे, पॉजिटिव चार्ज की तरफ, नेगेटिव मूव टुवर्ड्स एनोड। जो हमारे नेगेटिव आयंस होंगे वो किसकी तरफ मूव करेंगे, नेगेटिव आयंस हमारे किधर मूव करेंगे, नेगेटिव आयंस मूव करेंगे इस तरफ, ठीक है, यहां तक हो गया।
अब हमारी जो रिएक्शन, जो हमारी रिएक्शन बनेगी वो कैसे बनेगी, किस तरीके से, क्या होगा, यही एग्जांपल हमने ली है NaCl की। Na ने क्या किया, Na ने क्या किया, Na प्लस जो आयंस थे, जो पॉजिटिव आयंस, मतलब Na प्लस आयंस, Na प्लस, ये पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया ना यहाँ पे, ये बढ़ा हुआ है जो पॉजिटिव चार्ज है, ये किधर मूव कर रहा है, इस तरफ, कैथोड की तरफ मूव कर रहा है। तो ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, अपना इलेक्ट्रॉन लेगा और सोडियम बन जाएगा, अपना न्यूट्रल एटम बन जाएगा। इसे हम बोलते हैं प्राइमरी चेंज, प्राइमरी चार्ज बन जाएगा, प्राइमरी जो हमारा चार्ज होगा या प्राइमरी चेंज बोलते हैं इसे। ये तो ठीक है, ये तो हो गया। सोडियम ने क्या किया, प्लस ने इलेक्ट्रॉन लिया और अपना, अपना सोडियम बना दिया, प्राइमरी चेंज हो गया। फिर क्लोरीन क्या कर रहा है, क्लोरीन पे चार्ज क्या था, नेगेटिव, इसने भी क्या करना है, नेगेटिव चार्ज ने क्या करना है, अपना इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और क्लोरीन एटम बन जाएगा। पर ये क्लोरीन एटम, ये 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 चेंज कौन सी थी, that is a primary change, इसे बोलते हैं प्राइमरी चेंज। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, सोडियम ने क्या किया, अपना इलेक्ट्रॉन लिया, सोडियम बन गया। ठीक है, क्लोरीन ने लूज किया और क्लोरीन, दोनों क्या बन गए, न्यूट्रल एटम बन गए। सोडियम करते चलो ठीक है, सोडियम के कहां पर रिड्यूस हो गया, जाके यहाँ पे इधर चला गया, कैथोड पे जाके यहाँ पे डिपॉजिट हो गया। अब क्लोरीन बेचारा, क्लोरीन बेचारा, क्लोरीन एटम क्या होता है, क्लोरीन एटम हमेशा क्या होते हैं, क्लोरीन एटम्स जो होते हैं वो क्या है, एटम की बात कर रहा हूं, अनस्टेबल है। ठीक है, तो ये क्या करेगा, ये क्या करेगा, क्लोरीन एटम एक और क्लोरीन के साथ जुड़ के क्लोरीन मॉलिक्यूल बना देगा। ठीक है, क्लोरीन मॉलिक्यूल मतलब क्लोरीन गैस, ये किधर आ जाएगी, इधर लिबरेट हो जाएगी। किधर लिबरेट होगी, एनोड पे लिबरेट हो जाएगी। मतलब सोडियम यहां पे डिपॉजिट हो गया, क्लोरीन एटम अकेला तो बेचारा क्या था, अनस्टेबल था, तो क्लोरीन ने क्या किया, और क्लोरीन के साथ जुड़ के क्लोरीन गैस बना दी और ये एनोड पे जाके लिबरेट हो गई। ठीक है, इसे हम बोलते हैं सेकेंडरी रिएक्शन, सेकेंडरी रिएक्शन या कहते हैं सेकेंडरी चेंज। ठीक है, इसे क्या बोला हमने, सेकेंडरी चेंज। ठीक है, तो ये है हमारा ELECTROLYSIS. ठीक है, हुआ क्या इसमें, क्या किया मैंने, क्या कहा, डेफिनेशन क्या कहती थी कि जब भी हम इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे, जब भी हमने इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो वो डीकंपोज हो गया। कौन, इलेक्ट्रोलिटिक सॉल्यूशन में जो हमारे आयंस पड़े, जो हमारा जो साल्ट है वो क्या हो गया, टूट गया, उसके आयंस बन गए पॉजिटिव और नेगेटिव। ठीक है, तो ये तो हमारी ELECTROLYSIS की डेफिनेशन थी।
पॉजिटिव चला गया इस तरफ, पॉजिटिव की तरफ चला गया, नेगेटिव, नेगेटिव की तरफ चला गया, नेगेटिव की तरफ चला गया, पॉजिटिव की तरफ। क्या बनने के लिए? न्यूट्रल बनने के लिए। सोडियम क्या था वो ठीक है, सोडियम यहाँ पे डिपॉजिट हो गया, पर क्लोरीन क्या था, क्लोरीन क्या था, क्लोरीन अनस्टेबल है, एटम, एटम की फॉर्म में अनस्टेबल है, तो वो क्या करेगा, दूसरे क्लोरीन के साथ मिलकर क्लोरीन गैस बनाएगा, तो एनोड पे यहाँ पे लिबरेट हो जाएगा। तो इसमें जो मेन चीज एक और देखने वाली क्या थी कि इसमें सोडियम ने क्या किया, यहाँ पे जब लूज किया, अपना गेन किया, तो ये क्या बन गई, रिडक्शन। और इसने क्या किया, क्लोरीन ने जब इलेक्ट्रॉन अपना लूज किया तो यहाँ पे क्या होगी, ऑक्सीडेशन, यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन रिडक्शन होगी, ठीक है। तो यही चीज मैंने क्या कहा ओवरऑल, अभी दोबारा से एक बार रिकैप करें फटाफट से कि जब हमने इस पे इलेक्ट्रिक करंट पास किया तो क्या बना, सोडियम प्लस बना, पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज बना, पॉजिटिव चार्ज इधर चला गया, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव की तरफ चला गया, ठीक है। पॉजिटिव कौन था, सोडियम प्लस, सोडियम प्लस यहाँ पे डिपॉजिट हो गया, मतलब इसने क्या किया, इलेक्ट्रॉन गेन किया, गे-, गेन किया मतलब रिडक्शन की, ये यहाँ पे डिपॉजिट हो गया। पर क्लोरीन क्या था, क्लोरीन पे नेगेटिव चार्ज था, क्लोरीन ने अपना इलेक्ट्रॉन लूज किया और क्लोरीन एटम बन गया, क्लोरीन एटम बन गया। पर क्लोरीन एटम क्या होता है, अनस्टेबल होता है, तो फिर अनस्टेबल एटम ने क्या किया, और क्लोरीन एटम्स को लेके और लेके क्लोरीन गैस बना दी और यहाँ पे इधर से लिबरेट हो गया। पर क्लोरीन जब लूज किया तो मतलब क्या, वो क्या है, ऑक्सीडेशन, ठीक है। तो इसे हम बोलते हैं ELECTROLYSIS, ठीक है जी, इसे क्या बोलते हैं, ELECTROLYSIS। होप कि आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। हम, अ, दोबारा एक नए लेक्चर के साथ हाजिर होंगे, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। Thank you, good bye, take care.